Hello everyone, welcome to Dive to Learn. इस video में हम समझेंगे Hawkins Simon की कंडीशंस क्या होती हैं एंड वायबिलिटी एंड feasibility क्या होती है एक इनपुट आउटपुट वाली मैट्रिक्स की। तो लास्ट टाइम क्वेश्चन आया था वायबिलिटी एंड feasibility पे एक UGC NET इकोनॉमिक्स में, एंड इसके अलावा Hawkins Simon की कंडीशंस तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लगभग हर बार आती हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की एजुकेशन रिलेटेड और वीडियोस देखने के लिए। तो बढ़ते हैं Hawkins Simon conditions की तरफ। देखो Hawkins Simon conditions एक्चुअल में जो हम इनपुट आउटपुट की मैट्रिक्स को सॉल्व करके आउटपुट निकालते हैं, वो आउटपुट जो है वो नेगेटिव में ना आए, इसीलिए ये Hawkins Simon की कंडीशंस बनाई गई हैं। ये दो कंडीशंस हैं Hawkins Simon की, because हमारा जो आउटपुट है वो नेगेटिव में ना आए इसीलिए। तो अब ये कंडीशंस क्या कहती हैं? फर्स्ट कंडीशन जो है determinant of the matrix I minus A should always positive. अब मैं आपको बताऊंगी कि ये, ये जो आई माइनस ए मैट्रिक्स है ये एक्चुअल में होती क्या है। देखो आई माइनस ए, तो इसमें जो आई है आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन ज़ीरो ज़ीरो वन, और ए जो है कोई भी कुछ भी ले लो टू फोर सिक्स सेवन, तो फिर आई माइनस ए वाली मैट्रिक्स क्या आएगी हमारी one minus two minus one zero minus four minus four zero minus six minus six one minus seven minus six. ये हमारी आ गई आई माइनस ए वाली मैट्रिक्स। अब उसने बोला क्या है कि जो इसका डिटर्मिनेंट है वो पॉजिटिव आना चाहिए। डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं इसके लिए आप इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स वाली मेरी video जो है सेम चैनल पे देख सकते हैं, उससे आपको समझ आ जाएगी कि डिटर्मिनेंट हम किस तरह से निकालते हैं। जिस तरह से हम एक मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालते हैं सेम उसी तरह से हमें आई माइनस ए का डिटर्मिनेंट निकालना होता है और वो डिटर्मिनेंट जो है वो पॉजिटिव होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट इसकी कंडीशन है the diagonal element should be positive. जो डायगोनल एलिमेंट्स होने चाहिए वो पॉजिटिव होने चाहिए। अब डायगोनल एलिमेंट्स कौन से होते हैं? देखो टू एंड सेवन इस मैट्रिक्स के डायगोनल एलिमेंट्स हैं, तो ये पॉजिटिव है ना, ठीक है। तो डायगोनल एलिमेंट्स जो हैं वो पॉजिटिव होने चाहिए। डायगोनल एलिमेंट्स उन्होंने यहाँ पे लिखे भी हैं कौन से होते हैं, one minus A one one, मतलब ये टू वाला जो है ना ये आ, हमारा one minus A one one है, ठीक है। तो ये इसी तरह से जो सेवन है वो one minus A two two है, और यही जो पूरी इसी तरह से अगर ये थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स होती तो इसी तरह से ये वाली लाइन होती है डायगोनल होती है, और ये डायगोनल एलिमेंट्स जो है ये पॉजिटिव होने चाहिए। यही इसकी सेकंड कंडीशन है।
तो ये HAWKINS SIMON की दो कंडीशंस हैं, बहुत बार इससे क्वेश्चंस आते हैं, आपको ये दोनों कंडीशंस अच्छे से याद रखनी है। इसके अलावा वायबिलिटी एंड feasibility क्या होती है ये भी देखते हैं। ये भी दो कंडीशंस हैं सेम इनपुट आउटपुट मैट्रिक्स में जो कि सेटिस्फाइड होनी ज़रूरी होती हैं। तो सबसे पहले वायबिलिटी की कंडीशन क्या कहती है, it means that no element of technology coefficient matrix can be less than zero. जो टेक्नोलॉजिकल कोफिशिएंट मैट्रिक्स होती है इस पर हम एक अलग video बनाएंगे, टेक्नोलॉजी कोफिशिएंट मैट्रिक्स क्या होती है एंड इसे हमने किस तरह से सॉल्व करना होता है। कोई भी एलिमेंट टेक्नोलॉजी कोफिशिएंट मैट्रिक्स का ज़ीरो से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये वायबिलिटी की कंडीशन कहती है। एंड feasibility की कंडीशन क्या कहती है, sum of elements in each column of inverse coefficient matrix. जो इनवर्स कोफिशिएंट मैट्रिक्स है उसके हर कॉलम के अगर हम एलिमेंट्स का सम कर लें तो वो सम जो है वो वन के इक्वल होना चाहिए। इनवर्स कोफिशिएंट मैट्रिक्स के एक कॉलम के सभी अगर एलिमेंट्स का सम कर लें तो वो सम वन के इक्वल होना चाहिए। याद रखनी है, वायबिलिटी की कंडीशन कहती है कि टेक्नोलॉजी कोफिशिएंट मैट्रिक्स का कोई भी एलिमेंट ज़ीरो से कम ना हो। एंड एंड feasibility की कंडीशन कहती है कि जो इनवर्स कोफिशिएंट मैट्रिक्स होती है उसके एलिमेंट्स कॉलम, कॉलम वाले एलिमेंट्स का अगर सम कर दे तो वो सम जो है वो वन के इक्वल होना चाहिए। तो ये हमारी वायबिलिटी एंड feasibility की कंडीशंस थी, इन्हें आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। प्लीज़ इन दोनों चीज़ों को ज़रूर याद रखना अगर आप UGC NET के लिए, अ, अटैम्प्ट करने जा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इस video में मैंने आज आपको समझाई हैं। Hopefully you like that. Thank you.